हिमाचल प्रदेश में भाजपा का नेतृत्व कौन करेगा, ये एक बड़ा सवाल है और इसको लेकर 25 दिसंबर को हिमाचल प्रदेश का राज्य अतिथि गृह है पीटरहॉफ, वहां पर एक बैठक रखी गई है। विधायक जितने भी भाजपा के हैं वो वहां पर बैठेंगे, तमाम तरीके की फीडबैक वहां पर ली जाएगी और इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष कौन होगा विधानसभा में, इसका फैसला भी उस बैठक में लिया जा सकता है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर सुखविंदर सिंह सुक्खू मुख्यमंत्री बन चुके हैं, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री बने हैं। हालांकि कैबिनेट का गठन जो है अभी तक नहीं हुआ है। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो नेता प्रतिपक्ष का चुनाव भी नहीं हुआ है। भाजपा को दूसरी चुनौती यह भी है कि उनका प्रदेशाध्यक्ष भी बनना है। तमाम तरीके के तमाम जो ये मुद्दे हैं उन पर चर्चा होनी है। 25 दिसंबर को यह बैठक रखी गई है। राज्य अतिथि गृह शिमला का पीटर हॉफ है, वहां पर यह बैठक होगी। तमाम जितने भी चुने हुए विधायक हैं भाजपा के, शीर्ष आला कमान है जो भाजपा का, वो यहां पर बैठेगा। कौन नेता प्रतिपक्ष होगा, इसमें नाम हालांकि जो है सबसे ऊपर जयराम ठाकुर जो पूर्व के मुख्यमंत्री हैं उनका नाम सबसे ऊपर है। उसके अलावा सतपाल सिंह सत्ती का नाम भी यहां पर कहीं ना कहीं लिया जा रहा है। उसके अलावा कहीं ना कहीं और भी जो नेता हैं, बड़े नेता हैं भाजपा के, उनका नाम भी दौड़ में है। अब कौन नेता प्रतिपक्ष होता है, इसका फैसला 25 दिसंबर को जो विधायक दल की बैठक होनी है भाजपा की, उसमें तय होना है। इसके अलावा प्रदेशाध्यक्ष कौन होगा, इस पर भी चर्चा जरूर वहां पर हो सकती है। तो कुल मिलाकर भाजपा के जो विधायक दल का नेता होगा वो 25 तारीख को चुना जाएगा। उसके लिए बैठक जो है वो 25 तारीख को शिमला के पीटर हॉफ में रखी गई है। उसमें तमाम मुद्दों पर चर्चा होगी, किस तरीके से आगे लड़ना है, जिस तरीके से संस्थानों को डी नोटिफाई किया है। 300 से अधिक ऐसे संस्थान हैं जो जयराम सरकार के कार्यकाल में खोले गए थे, उन्हें डी नोटिफाई कर दिया गया है। पिछले कल की अगर बात करें तो प्रदेश भर में धरने प्रदर्शन हुए। धरना प्रदर्शन के माध्यम से सरकार को चेताया गया कि अगर सरकार ने बदला बदली की भावना से कार्य किया तो एक बड़े आंदोलन से भी जो है वो भाजपा इनकार नहीं कर रही है। भाजपा एक बड़े आंदोलन, बड़ा आंदोलन भी कर सकती है। भाजपा जो है वो सरकार को घेरने के लिए अभी से रणनीति तैयार करने लग गई है। इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष का फैसला 25 दिसंबर को होना है। शिमला से Dainik Savera टीवी के लिए कैमरामैन सुशांत के साथ गजेंद्र शर्मा। हिमाचल प्रदेश में भाजपा का नेतृत्व कौन करेगा, ये एक बड़ा सवाल है और इसको लेकर 25 दिसंबर को हिमाचल प्रदेश का राज्य अतिथि गृह है पीटरहॉफ, वहां पर एक बैठक रखी गई है। विधायक जितने भी भाजपा के हैं वो वहां पर बैठेंगे, तमाम तरीके की फीडबैक वहां पर ली जाएगी और इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष कौन होगा विधानसभा में, इसका फैसला भी उस बैठक में लिया जा सकता है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर सुखविंदर सिंह सुक्खू मुख्यमंत्री बन चुके हैं, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री बने हैं। हालांकि कैबिनेट का गठन जो है अभी तक नहीं हुआ है। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो नेता प्रतिपक्ष का चुनाव भी नहीं हुआ है। भाजपा को दूसरी चुनौती यह भी है कि उनका प्रदेशाध्यक्ष भी बनना है। तमाम तरीके के तमाम जो ये मुद्दे हैं उन पर चर्चा होनी है। 25 दिसंबर को यह बैठक रखी गई है। राज्य अतिथि गृह शिमला का पीटर हॉफ है, वहां पर यह बैठक होगी। तमाम जितने भी चुने हुए विधायक हैं, भाजपा के शीर्ष आला कमान है जो भाजपा का, वो यहां पर बैठेगा। कौन नेता प्रतिपक्ष होगा, इसमें नाम हालांकि जो है सबसे ऊपर जयराम ठाकुर जो पूर्व के मुख्यमंत्री हैं, उनका नाम सबसे ऊपर है। उसके अलावा सतपाल सिंह सत्ती का नाम भी यहाँ पर कहीं ना कहीं लिया जा रहा है। उसके अलावा कहीं ना कहीं और भी जो नेता हैं, बड़े नेता हैं भाजपा के, उनका नाम भी दौड़ में है। अब कौन नेता प्रतिपक्ष होता है, इसका फैसला 25 दिसंबर को जो विधायक दल की बैठक होनी है भाजपा की, उसमें तय होना है। इसके अलावा प्रदेशाध्यक्ष कौन होगा, इस पर भी चर्चा जरूर वहां पर हो सकती है। तो कुल मिलाकर भाजपा के जो विधायक दल का नेता होगा वो 25 तारीख को चुना जाएगा। उसके लिए बैठक जो है वो 25 तारीख को शिमला के पीटर हॉफ में रखी गई है। उसमें तमाम मुद्दों पर चर्चा होगी, किस तरीके से आगे लड़ना है, जिस तरीके से संस्थानों को डी नोटिफाई किया है। 300 से अधिक ऐसे संस्थान हैं जो जयराम सरकार के कार्यकाल में खोले गए थे, उन्हें डी नोटिफाई कर दिया गया है। पिछले कल की अगर बात करें तो प्रदेश भर में धरने प्रदर्शन हुए। धरना प्रदर्शन के माध्यम से सरकार को चेताया गया कि अगर सरकार ने बदला बदली की भावना से कार्य किया तो एक बड़े आंदोलन से भी जो है वो भाजपा इनकार नहीं कर रही है। भाजपा एक बड़े आंदोलन, बड़ा आंदोलन भी कर सकती है। भाजपा जो है वो सरकार को घेरने के लिए अभी से रणनीति तैयार करने लग गई है। इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष का फैसला 25 दिसंबर को होना है। शिमला से Dainik Savera TV के लिए कैमरामैन सुशांत के साथ गजेंद्र शर्मा।